Hello everyone, welcome to my channel fashion and design. आज की इस वीडियो में हम zardozi ऑफ लखनऊ के बारे में बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Zardozi एक पर्शियन वर्ड है, ज़र और dozi, Z A R D O Z I zardozi और Z A R dash D O U Z I zardozi. Zardozi एक तरह की embroidery है। Zar means gold, douzi means sewing, मतलब सोने के तार से सिलना, स्टिच करना। Zardozi दो पर्शियन वर्ड से मिलकर बना है, ज़र और Zareen. Z A R I N Zarin meaning gold and douzi meaning sewing. Zardozi is a heavy type of embroidery जो कि मेटल से करी जाती है। Zardozi इंडिया एंड पाकिस्तान दोनों कंट्रीज़ में फेमस है। Zardozi embroidery के लिए fabric silk, satin and velvet fabric use करते हैं, जो कि बेस फैब्रिक की तरह यूज़ करते हैं। सिल्क, सैटिन और वेलवेट फैब्रिक के ऊपर Zardozi design करते हैं। Zardozi embroidery को करने के लिए सिल्वर एंड गोल्ड थ्रेड, जिसे हम वायर भी बोलते हैं, उसका यूज़ किया जाता था, लेकिन बाद में गोल्ड एंड सिल्वर वायर के साथ साथ copper wire, silk thread and golden and silver polish का भी यूज़ किया जाता है। इसके अलावा flat metal wires, spangles, coiled wires, heavy wires and twisted twisted wires का भी यूज़ किया जाता है। Zardozi embroidery से ड्रेस को एम्बेलिश करने के लिए flat, heavy, twisted and coiled wire का यूज़ किया जाता है। Zardozi design को सिल्वर एंड गोल्ड थ्रेड के साथ साथ pearls, beads and precious stones का यूज़ किया जाता है। Zardozi का यूज़ मेनली पाकिस्तानी अटायर्स जैसे कि लहंगा, चोली, शरारा, गरारा, ब्लाउज़ इनमें यूज़ करा जाता है। इसके अलावा एनिमल नेकलेसेस पर Zardozi embroidery करी जाती है, जो एन एनिमल ट्रैपिंग होते हैं उन पर, and household textiles, clothes etcetera. In golden era zardozi का यूज रॉयल यानी कि अमीर घराना के लोग, गोल्डन एरा में Zardozi का यूज रॉयल फैमिलीज करते थे। अमीर घराना के लोग अपनी वॉल्स पे, टेंट्स पे और वॉल हैंगिंग को एड ऑन करने के लिए यूज करते थे। Zardozi के लिए horses and elephants main two motifs होते हैं। Thanks for watching and video अच्छी लगे तो please like, share and subscribe. Thank you.